दोस्तों नमस्कार, आज अपन बात करेंगे राजस्थान नगरपालिका अधिनियम 2009 के अध्याय नंबर 7 नगरपालिका राजस्व के बारे में। नगरपालिका राजस्व अध्याय नंबर 7 की बात करता है, जिसमें धारा 101 से लेकर 140 तक के प्रोविजंस है। मैं इस वीडियो में दोस्तों आज आपको धारा नंबर 120, 121, 122, 123 और 125 इन पांच धाराओं के बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों धारा नंबर 120 कहती है कर मूलतः किससे उद्ग्रहण किया जाएगा, मतलब बेसिकली नगरपालिका द्वारा टैक्स किससे लिया जाएगा, इस बात का उल्लेख धारा नंबर 120 में दिया गया। इसमें बताया गया कि या तो संपत्ति का कोई वास्तविक अधिभोगी होगा उससे टैक्स लिया जाएगा, यदि संपत्ति पट्टे पर दी गई तो पट्टाकर्ता से लिया जाएगा, अगर उप पट्टे पर दी गई तो वरिष्ठ पट्टाकर्ता से लिया जाएगा, यदि संपत्ति पट्टे पर नहीं दी गई हो तो जिसमें पट्टा पर देने का अधिकार होगा उससे लिया जाएगा। यदि मूलतः व्यक्ति मूलतः दायी व्यक्ति से ऐसा कर वसूलने में विफलता होती है तो जो उस संपत्ति का अधिभोग करा उससे टैक्स वसूला जाएगा। ऐसा अधिभोगी व्यक्ति मूलतः दायी व्यक्ति से अपना टैक्स प्राप्त कर सकता है। यह बात धारा नंबर 120 में बताई गई है कि बेसिकली नगरपालिका टैक्स किससे वसूल करेगी। धारा नंबर 121 में करादान से संबंधित मामले की अपील की जाती है कि टैक्स को लेकर अगर किसी व्यक्ति को कोई प्रॉब्लम होती है तो वो अपनी अपील करेगा, भाई उसको कोई दिक्कत होती है तो अपील करेगा। कर निर्धारण अथवा उसमें किसी परिवर्तन के विरुद्ध अपील धारा 130 में मांग के नोटिस के विरुद्ध अपील होगी और यह अपील नगर नगर निगम के मामले में आयुक्त के सामने होगी और नगर परिषद में दोस्तों क्षेत्रीय उप निदेशक के सामने होगी, या नगर पालिका बोर्ड की बात करें नगर परिषद और नगर पालिका बोर्ड में क्षेत्रीय उप निदेशक के समक्ष अपील की जाएगी। ये धारणा पूर्व में कलेक्टर को की जाती थी, लेकिन दोस्तों अभी वर्तमान में नगर निगम का मामला है तो आयुक्त के सामने अपील होगी। नगर परिषद नगर बोर्ड का मामला, नगर पालिका बोर्ड का मामला है तो क्षेत्रीय उप निदेशक के समक्ष अपील होगी। धारा नंबर 121 की बात आती है। धारा नंबर दो सौ 122 में कहा जाता है परिसीमा, परिसीमा या दावाकृत कर का पूर्व निक्षेप। इसमें कहा जाता है कि कोई भी अपील तभी सुनी जाएगी जब वो 30 दिन के भीतर भीतर हो और उस संबंध में दोस्तों कम से कम 25% दावाकृत रकम का 25% नगर पालिका को जमा करवाना होगा, अन्यथा अपील नहीं सुनी जाएगी। यानी दोस्तों धारा नंबर 21 में ये धारा नंबर 121 में अपील के बारे में कहेगी कि अपील तब सुनी जाएगी जब अपील या तो 30 दिन के भीतर हो, 30 दिन के भीतर और दावाकृत रकम का 25% नगर पालिका कार्यालय में जमा होना चाहिए, तब अपील सुनी जाएगी, अन्यथा अपील नहीं सुनी जाएगी। अकॉर्डिंग टू धारा नंबर 122 की बात करें। धारा नंबर 123 में खर्चे की बात आती है कि प्रत्येक अपील में खर्चे दिलाना अपील का खर्चे दिलाना अपील का विनिश्चय करने वाले अधिकारी के विवेकाधीन होगा। ध्यान रखना कि जो भी अपील का खर्चा होगा वो खर्चा उस व्यक्ति को दिलाया जाएगा, लेकिन अगर वो खुदा न खास्ता केस हार जाता तो नहीं दिलाएगा, नहीं दिलाया जाएगा। नगर पालिका को दिलाए गए खर्चे नगर पालिका द्वारा इस अध्याय में उपबंधित रीति से वसूल किए जाएंगे। ये बात धारा नंबर 123 के अंतर्गत बताई गई है। और धारा नंबर 124 में ये बताया गया दोस्तों कि कराधान के मामले में सिविल और दांडी के, दांडी मतलब दंडनीय न्यायालयों की अधिकारिता का वर्जन, अपील प्राधिकारी का आदेश अंतिम होगा। अपील प्राधिकारी का आदेश अंतिम होगा दोस्तों। अपील प्राधिकारी अपने द्वारा अपील में पारित किसी आदेश का मूलतः आदेश की तारीख से तीन माह के भीतर कोई और आदेश पारित करके पुनर्विलोकन कर सकता है और वो वो आदेश अंतिम माना जाएगा। उसके खिलाफ कुछ भी आप आगे मतलब अपील के ऊपर अपील नहीं कर सकते, उसका अपील प्राधिकारी का आदेश अंतिम माना जाएगा अकॉर्डिंग टू धारा नंबर 124 में। तो आपने क्या देखा दोस्तों, आपने देखा कि धारा नंबर एक सौ जो बीस, एक सौ इक्कीस अपील की बात करती है, 122 में अपील की टाइमिंग बताई जाती है, 123 में अपील से संबंधित खर्चे बताए जाते हैं और 124 में दोस्तों आपका अंतिम निर्णय बताया जाता है कि अंतिम निर्णय माना जाएगा। अपील का जो अंतिम निर्णय होगा वो अपील प्राधिकारी के आदेश को अंतिम माना जाएगा। ये चार धाराएं बताई जाती है दोस्तों। ये थे आज के सेशन की दोस्तों शॉर्ट्स वीडियो। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और इसी प्रकार के दोस्तों शॉर्ट्स वीडियोस को देखने के लिए दोस्तों डॉक्टर mukesh pancholi चैनल पर आप बने रहिए दोस्तों। Thank you so much दोस्तों, ऑल द बेस्ट मित्रों, बाय बाय।